आईए दोस्तों हम आज हम सुनते हैं एक बहुत ही सुन्दर कहानी, जिसमें हम जानेंगे कि हमें कोई भी बड़ा आदमी बनने से पहले एक अच्छा इंसान बनना चाहिए, ये बात तो हमने कई बार सुनी होगी लेकिन अपने वास्तविक जीवन में कितने लोग ये बाद रखते हैं. वास्तविक जीवन में इंसान बड़ा आदमी बनने के चक्कर में एक अच्छा इंसान ही नहीं बन पाता है और अपने रास्ते से भटक जाता है. इस कहानी में भी इंसानियत के बारे में ही बात की गई है. बारिश का मौसम था और एक पिता अपने आच साल के बच्चे को दोपहर के समय में स्कूल से घर लेकर आ रहे थे. पिता और वो बच्चा दोनों सड़क पर पैदल जा रहे थे. तब ही चलते चलते पिता ने अपने बच्चे से पूछा की, बेटा तुम्हें आज स्कूल में टीचर ने क्या करवाया? तब बेटे ने पिता से कहा की, पापा आज इंगलिश के टीचर ने हमें नैतिक शिक्षादी और टीचर ने हमें ये भी कहा ही हमें हमें हमेशा दुसरों की मदद करनी चाहिए चाहे कैसी भी परिस्थिती क्यों न हो. टीचर ने हम सभी को ये भी कहा है की घर जाकर किसी न किसी व्यक्ती की मदद जरूर करना और कल आकर बताना की तुमने किसकी मदद की है. पापा ने अपने बेटे से कहा की बेटा में तुम्हारा होमवर्प कर दूँगा. दोनों चलते चलते जा रहे थे तभी बारिश शुरू हो गई. पिता के पास दो चाते थे. पिता ने एक छोटा चाता अपने बच्चे को दे दिया और एक बड़ा चाता खुद इस्तिमाल करने लगे वो दोनों बारिश का मजा लेते हुए घर की और आगे बढ़ने लगे तभी रास्ते में बच्चे ने देखा कि सड़क के किनारे एक कुट्टे का बच्चा बैठा हुआ है बारिश में भीगने की वजह से उस कुट्टे के बच्चे को ठंड लग रही थी और वो काम प्रहा था वो बच्चा भाग कर उस कुट्टे के बच्चे के पास जाता है और अपना छोटा च्छाता उसके सर पर रख देता है ये सब देखकर पिता अपने बेटे को डांटने लगते है और उसे कहते है कि बेटा तुम भी जाओगे और बीमार पढ़ जाओगे लेकिन वो बच्चा अपने पिता की एक नहीं सुनता है और अपना च्छाता उस कुट्टे के बच्चे के सर पर तब तक रखता है जब तक की बारिश रुख नहीं जाती है कुछ देर के बाद बारिश रुख जाती है और वो बच्चा अपना च्छाता उस कुट्टे के बच्चे के सरपर से हटा देता है और अपने पिता से कहता है कि पापा मुझे टीचर ने जो हूंवर्ग दिया था वो मैंने कर लिया इतना बोलकर बच्चा अपने पापा से कहता है कि पापा ये कुट्टा अगर ऐसे ही सड़क पर रहा तो मर जाएगा क्या हम इसे अपने घर ले चले अपने बेटे का ऐसा जानवरों के प्रती अच्छा भाव और इंसानियत देखकर पिता का दिल पिखर जाता है और वो कहते है क्यूं नहीं हम इसे घर ले जाते है और इसके साथ हम हर रोज खेलेंगे आज के जमाने में ऐसी इंसानियत बहुत कम लोगों में दिखाई देती है बास्तव में इंसान के अस्तित्व का मुख्य लक्षय तो यहीं होता है कि इंसानियत की रक्षा करना और अगर हम ये करने में भी सफल नहीं हुए तो हमें कौन इंसान कहेगा हमारा सच्चा धर्म तो कुद्रत के बनाए हुए हर जीव पर दया करना ही होता है क्योंकि खुद के जख्म पर तो जानवर भी रोते है लेकिन एक सच्चा इंसान तो वही होता है जो दूसरों का दर्द महसूस कर सके इस कहानी से हम सीखते हैं कि हमें हमेशा दूसरों की मदद करते रहनी चाहिए चाहे हम उन्हें जानते हो या नहीं, चाहे हमारी कोई भी उम्र हो हम कोई भी धर्म्या जाती से आते हो पर इंसानियत सबसे उपर प्लीज आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें